अक्सर भारत में कार खरीदने के बाद लोगों को कार की सर्विस अच्छी नहीं मिला करती है, जिस वजह से या तो लोगों को बहुत ही हाई कॉस्ट पे करके किसी बड़े कंपनी से अपनी कार सर्विसिंग करानी होती है, या फिर उनको लोकल गैराजेस के पास जाना पड़ता है, जहाँ पे उनको लोकल कार के पार्ट्स उनकी गाड़ियों में लगा दिए जाते हैं, जिस वजह से गाड़ियों में और ज्यादा प्रॉब्लम शुरू हो जाती है। और इसी बड़ी प्रॉब्लम को देखते हुए साल 2010 के बाद कई बड़े स्टार्टअप इस बिजनेस में आए, जैसे कि pit stop, bumper, Mahindra first choice, Tyreplex, auto दुकान जैसे बहुत सारे स्टार्टअप्स इंडिया में खुलते गए। और इसी में एक स्टार्टअप था गोमेकैनिक। गोमेकैनिक भारत में साल 2016 में शुरू हुआ और बहुत ही तेजी से स्टार्टअप भारत में बढ़ता गया है। इनका बिजनेस मॉडल बिल्कुल ओयो जैसा था। ओयो क्या करती है भारत में, जितने भी होटल्स हैं उनकी ब्रांडिंग मार्केटिंग करती है और उनका कस्टमर बेस बढ़ाने में मदद करती है। यही काम गोमेकैनिक का भी था। उन्होंने भारत के लोकल गैराजेस को अपने साथ जोड़ा और भारत में एक अच्छी क्वालिटी की कार सर्विस लोगों को प्रोवाइड करना शुरू किया। और बहुत ही जल्द इस कंपनी ने सिकोया कैपिटल, ओरियम वेंचर और कई बड़ी कंपनी से बड़े बड़े फंड्स रेस कर लिए और बहुत ही जल्द ये टाइगर ग्लोबल से करीब एक बिलियन डॉलर की फंडिंग रेस करने वाले थे। लेकिन जैसे किसी थ्रिलर मूवी में टर्निंग पॉइंट आता है, वही चीज गोमेकैनिक के साथ भी हुआ। कंपनी के फाउंडर्स कंपनी के फाइनेंशियल्स में गड़बड़ी करते पकड़े गए और इसके बाद कंपनी के 70% एम्प्लॉइज को निकाल दिया गया है और आज कंपनी अब डूबने की कगार पे आ चुकी है। इस वीडियो में हम समझ रहे होंगे गोमेकैनिक का पूरा बिजनेस मॉडल और किस तरीके से इन्होंने अपने फाइनेंशियल्स में Fraud किए, जिस वजह से आज कंपनी अब डूबने की कगार पे आ चुकी है। तो दोस्तों आइए इस वीडियो को शुरू करते हैं। इस कहानी की शुरुआत होती है साल 2015 से, जब गुरुग्राम के रहने वाले अमित भसीन और कुशल कारवा ने एक सेकंड हैंड कार खरीदी। इस सेकंड हैंड कार को खरीदते ही इनकी मुश्किलें बढ़ गई, क्योंकि इनकी कार बार-बार सर्विस मांगती थी, जिस वजह से ये बार-बार सर्विस सेंटर जाया करते थे। उसके बाद ये लोकल शॉप्स पे भी जाके अपनी गाड़ी की सर्विस कराया करते थे, जिस वजह से इनको दो बड़ी प्रॉब्लम फेस करनी पड़ती थी। एक तो सर्विस सेंटर में जाने से इनके पैसे बहुत ज़्यादा लगते थे, दूसरा इनका कई सारा टाइम इसमें चला जाया करता था। कुछ टाइम बाद इन्होंने रियलाइज किया कि ये प्रॉब्लम सिर्फ हमारी ही नहीं है, हमारे जैसे ऐसे बहुत से लोग होंगे जो सेकंड हैंड कार खरीदा करते हैं या फिर उनकी कार सर्विस पीरियड से बाहर हो जाती है, जिस वजह से उनको बार-बार अलग-अलग सर्विस सेंटर्स के चक्कर लगाने पड़ते हैं और अपने कार को बनवाना पड़ता है। और इसके बाद इस पर थोड़ा और डीप रिसर्च करने के बाद उन्होंने इस मार्केट को समझना शुरू किया तो देखा कि इंडिया में 3 लाख से ज्यादा अनऑर्गेनाइज सर्विस सेंटर शॉप्स हैं। इसका मतलब यह है कि ऐसे मैकेनिक्स जो कि कभी होंडा, हुंडई, टोयोटा या मारुति में काम किया करते थे, उन्होंने अपनी जॉब छोड़ के वो आके अब अपने नए-नए शॉप्स खोल चुके हैं और वहां पे वो सर्विस का काम दिया करते हैं। लेकिन इनमें से कोई भी शॉप ओनर ओरिजिनल इक्विपमेंट मैन्युफैक्चरर से वेरीफाइड नहीं हुआ करते हैं, मतलब उनके स्पेयर पार्ट्स ओरिजिनल है कि नहीं ये कंफर्म नहीं होता है। और यहाँ पे उन शॉप ओनर्स के पास टेक्निकली तो बहुत ज्यादा नॉलेज होती है, क्योंकि ये बड़ी कंपनियों को काम करके छोड़ के आ चुके रहते हैं। लेकिन एक बड़ी प्रॉब्लम इन हर सर्विस सेंटर वालों को फेस करना पड़ता है, इनका कोई कस्टमर बेस नहीं होता है, ना ही इनको मार्केटिंग आती है। जब भी कोई गाड़ी इनके गैराज के सामने से गुजरती है, अगर वो वहां पे खराब हुई तो ही वो गाड़ी आके वहां पे सर्विस कराती थी, ऐसा इनका कोई कस्टमर बेस नहीं था जो कि मंथली आके इनसे कार की सर्विस लिया करे। इस बड़े पेन पॉइंट को ये मार्केट के समझ चुके थे। इसी के साथ गराज में काम करने वाले मैकेनिक की एक और प्रॉब्लम इन्होंने रियलाइज किया। इन्होंने देखा कि गराज मैकेनिक को जब भी स्पेयर पार्ट खरीदना होता है तो उसको मार्केट रेट पे हमेशा मिला करता है, उनको कोई भी डिस्काउंट नहीं मिला करता है, जिस वजह से कार सर्विसिंग का पूरा जो मार्जिन है उनका वो बहुत ही ज्यादा कम हो जाया करता है। तो इस प्रॉब्लम को इन्होंने रियलाइज किया। दूसरी साइड जब ये कस्टमर को समझ रहे थे तो उन्होंने देखा कि कस्टमर के भी कुछ पेन पॉइंट्स हैं इन गैराज मैकेनिक्स के साथ। सबसे पहली चीज, कस्टमर को नहीं पता है कि उसे कितना पैसा पे करना होगा इन गैराज में जाने के बाद। वो जो भी पैसे चार्ज करेगा वो कस्टमर को देना होता था, इसका कोई एक फिक्स कॉस्ट नहीं हुआ करता था। इसके साथ ही कस्टमर को एक और प्रॉब्लम होती है कि जब वो सर्विस कराने जाता है अपनी गाड़ी को तो उसका एक पूरा दिन बर्बाद हो जाया करता है। तीसरी बड़ी प्रॉब्लम कस्टमर फेस करता है कि जब भी वो अपनी गैराज में गाड़ी लेके जाता है बनवाने, वहां पे जो नए स्पेयर पार्ट लगा करते हैं तो कस्टमर को ये नहीं पता होता है कि क्या वो लोकल पार्ट है या वो किसी कंपनी का एक स्पेयर पार्ट है। तो ये प्रॉब्लम तो कस्टमर हमेशा फेस किया करता है किसी भी गैराज मैकेनिक के साथ। अमित भसीन ने इस बड़ी प्रॉब्लम को एक अपॉर्चुनिटी की तरह देखा। उन्हें रियलाइज हुआ कि हम अगर हम इन सारे गैराज मैकेनिक्स को एक साथ जोड़ लें और उनको हम ऑथराइज कर दें तो हम कस्टमर को एक वैल्यूएबल, एक अफोर्डेबल और एक क्वालिटी वाली सर्विस हम दे सकते हैं, जिस वजह से उन्होंने गोमेकैनिक जैसे एक प्लेटफॉर्म की शुरुआत किया। गोमेकैनिक के साथ इनके कई सारे बड़े प्रॉब्लम थे। सबसे पहली चीज, उन्हें गैराज मैकेनिक के बिजनेसेस को स्केल करना था, क्योंकि सबसे बड़ी प्रॉब्लम होती है कि गैराज मैकेनिक को यही नहीं पता होता है कि अगला कस्टमर हमारे यहाँ कौन आएगा, तो इनको कुछ फिक्स उनका एक कस्टमर बेस बनाना था। दूसरा, इनको जो काम करना था कि इनके पूरे प्रोसेस को स्टैंडर्डाइज करना था कि जिस तरीके से गैराज मैकेनिक पहले काम करता था उस पूरे प्रोसेस को एक फिक्स तरीकों में चेंज करना था। तीसरा बड़ा प्रॉब्लम एमआरपी डिफाइन करना था कि जब भी कोई आदमी शॉप पे आता है तो उसको पहले से पता रहे कि अगर उन्हें एसी सर्विस करानी है तो उसका उसका कितना कॉस्ट लगने वाला है। और इसके बाद साल 2016 से गोमेकैनिक का बी टू बी बिजनेस की शुरुआत होती है। बी टू बी बिजनेस मतलब ये direct business to business deal कर रहे थे। इन्होंने ओला और उबर के साथ टाई अप किया, अपने 30 लाख रुपए की इन्वेस्टमेंट लगाई और करीब 20-25 मैकेनिक्स को अपने साथ जोड़ लिया। और यहाँ पे उन्होंने ये टाई अप किया था कि ओला और उबर की जो भी गाड़ियां खराब होगी वो गोमेकैनिक के सर्विस सेंटर पे आएगी और वहां पे बना करेगी, जिस वजह से उन्हें एक अच्छा खासा बिजनेस बनाना शुरू कर दिया। लेकिन कुछ ही टाइम उन्होंने रियलाइज किया एक बड़ी अपॉर्चुनिटी को। उन्होंने देखा कि इंडिया में 2 करोड़ से ज्यादा सड़कों पर ऐसी गाड़ियां चल रही हैं जिनका या तो इंश्योरेंस टाइम खत्म हो चुका है, जिनका सर्विस पीरियड खत्म हो चुका है, या जो सेकंड हैंड कार्स हैं वो लोकल गैराज में जाकर सर्विस हुआ करती हैं। तो यहाँ पे एक बड़ा मार्केट था बी टू सी में। वहीं दूसरी तरफ उन्होंने बी टू बी में एक बड़ा पेन पॉइंट देखा कि हमेशा बड़ी गाड़ियों का एक फिक्स लिमिट होती है, मतलब आप अगर किसी भी के साथ बी टू बी डील कर रहे हैं तो आप पाँच हज़ार छह हज़ार गाड़ियां ही मैक्सिमम होती हैं। लेकिन जो सबसे बड़ी अपॉर्चुनिटी क्रिएट की जा सकती है वो बी टू सी में क्रिएट की जा सकती है। मतलब जो नॉर्मल भारत के कस्टमर हुआ करते हैं, जो नॉर्मल गाड़ियां खरीदा करते हैं, उनको अगर सर्विस दी जाए तो एक बड़ा गेम चेंजर मार्केट बनाया जा सकता है। तो अपने बी टू बी बिजनेस की शुरुआत के साथ ही उन्होंने पहले छह महीनों में ढाई हजार से ज्यादा ओला की गाड़ियों को अपनी सर्विसेज दिया। इसके बाद company B to C segment में आती है, जहां पे कुछ चीजें बहुत ही क्रूशियल थी और कंपनी ने उन सभी चीजों का ध्यान रखा, जैसे कि ट्रांसपेरेंसी होनी चाहिए प्राइसिंग में, इस चीज को कंपनी ने मेंटेन किया।
इसके साथ ही उन्होंने क्वालिटी सर्विस अपने कस्टमर्स को प्रोवाइड करना शुरू किया और इसके साथ ही उन्होंने अफोर्डेबल सर्विस भी देना शुरू किया। मतलब जो मार्केट रेट होता है आपके कार सर्विस का, उससे इन्होंने 10 से 20 परसेंट कम में लोगों को देना शुरू किया अपनी सर्विसेज। कॉस्ट इन्होंने कैसे रिड्यूस किया, ये हम इनके रेवेन्यू पार्ट में और डिटेल में अभी समझने की कोशिश कर रहे होंगे। तो अब अगर हम इनके बिजनेस मॉडल को समझने की कोशिश करें तो इन्होंने जितने भी लोकल गैराजेस थे जो कि एक अच्छी सर्विस प्रोवाइड करते थे लेकिन उनके पास कस्टमर नहीं आया करते थे, उनको गोमेकैनिक का ब्रांडिंग दे दिया। इसके बाद उनके पास जो भी स्पेयर पार्ट्स नहीं होते थे वो सब उनको प्रोवाइड करना शुरू किया, उनका एक अच्छा इंफ्रास्ट्रक्चर बनाया, जिसके बाद इन्होंने अपनी मार्केटिंग किया, ब्रांडिंग किया, जिस वजह से कस्टमर इनके पास आए और इन्होंने अपने सारे लोकल गैराज ओनर्स को वो कस्टमर भेजना शुरू किया, जहां से इन्होंने कमीशन गेन करना शुरू किया था। यहां पे कस्टमर्स के सारे पेन पॉइंट्स को सॉल्व कर रहे थे। सबसे बड़ी प्रॉब्लम कस्टमर को यह भी होती थी कि जब कस्टमर अपनी कार सर्विस कराने जाता था तो उसका एक पूरा दिन बर्बाद हो जाया करता था। तो यहां पे उन्होंने पिकअप एंड ड्रॉप सर्विस देना शुरू किया, जैसे कि गैराज वाला सुबह गाड़ी आपके घर से लेके जाएगा और शाम को वो ले आके आपके घर पे ड्रॉप कर देगा। इसके साथ ही एक महीने में अगर कोई भी प्रॉब्लम आई तो वो फ्री में ये सॉल्व किया करते थे। अब यहाँ पे इन्होंने कई टाइप की सर्विसेज देना शुरू किया, जैसे कि regular AC service, denting and painting, car spa and cleaning, clutch and body part repair, suspension and filament repair जैसे बहुत सारे कार की सर्विस इन्होंने देना शुरू किया। इन्होंने अपने कस्टमर्स को रिमाइंडर भी भेजना शुरू किया कि आपके कार की सर्विस हुए तीन महीने चार महीने हो चुके हैं तो आप दोबारा सर्विस कार की करा लीजिए। और इस तरीके से इन्होंने अपने कस्टमर्स को अपने साथ कनेक्ट कर लिया और कोविड के पहले तक कंपनी बहुत ही शानदार भारत में परफॉर्म करना शुरू कर दी। तो बिजनेस मॉडल समझने के बाद एक बार हम इनका रेवेन्यू मॉडल देखने की कोशिश करते हैं। तो इनके बिजनेस के करीब दो रेवेन्यू मॉडल है। सबसे पहली चीज ये कमीशन से अर्न किया करते थे। जब भी कोई ऐप पे कस्टमर बुक किया करता था सर्विस के लिए, ये अपने कस्टमर को भेजा करते थे उस सर्विस सेंटर पे और उसके बाद वहां से 10 से 20 परसेंट कमीशन चार्ज किया करते थे। दूसरा एक बड़ा इनका रेवेन्यू मॉडल था स्पेयर पार्ट्स का। ये क्या करते थे कि होंडा, टोयोटा जैसी बड़ी कंपनियों से ये स्पेयर पार्ट्स बल्क में खरीदा करते थे, जिसके बाद वो स्पेयर पार्ट्स ये इनके हजार से ज्यादा जितने भी सर्विस सेंटर्स थे उन सब जगहों पे ये खुद ही भेजा करते थे और वहां पे जब ये बल्क में प्रोक्योरमेंट करते थे तो इनको ऊपर हाई कमीशंस मिला करते थे, काफी बड़े मार्जिन पे इनको प्रोडक्ट मिल जाया करता था और उसके बाद ये प्रोडक्ट अपने सारे सर्विस सेंटर्स पे भेजा करते थे, जिस वजह से कंपनी यहां पे एक हाई कमीशन चार्ज किया करती थी और यहीं पे कंपनी कॉस्ट भी रिड्यूस किया करती थी। स्पेयर पार्ट्स जब काफी सस्ते हो गए तो इन्होंने भी काफी अच्छा प्रॉफिट कमाया, इन्होंने अपने मैकेनिक को भी एक अच्छा प्रॉफिट दिया और उसमें से कुछ परसेंट ये कट करके ये कस्टमर को भी प्रॉफिट की दिया करते थे, जिस वजह से नॉर्मल मार्केट के रेट से सस्ते में ये सर्विस सेंटर में लोगों को सर्विस दे दिया करते थे। इसके साथ ही गोमेकैनिक अपने कस्टमर्स को एक अच्छी सर्विस देने के लिए इतना ज्यादा ऑब्सेस था कि ये कोई भी नया गैराज ओनर को अपने साथ जोड़ने से पहले उसमें कुछ चीजें देखा करते थे। ये देखते थे कि उसका इंफ्रास्ट्रक्चर कैसा है, कितना साइज है वहां का, वहां पे कितने टूल्स अवेलेबल हैं, इक्विपमेंट्स क्या है, वहां पे स्कैनर्स अवेलेबल हैं कि नहीं। इसके साथ ये देखते थे कि जो मैकेनिक काम करेगा उनके क्या स्किल्स हैं, क्या वो बड़ी गाड़ियों को एक अच्छी सर्विस दे पाएंगे। और इन दोनों पॉइंट्स पे जज करने के बाद ही ये किसी गैराज ओनर को अपने साथ गोमेकैनिक में जोड़ा करते थे। इसके बाद साल 2020 तक ये मुंबई, पुणे, हैदराबाद, बैंगलोर, जयपुर जैसे करीब 10 से ज्यादा शहरों में अपने 250 सर्विस सेंटर्स के साथ ऑपरेट करना शुरू कर चुके थे। और इसके एक साल पहले इनकी ग्रोथ को देखते हुए सिकोया कैपिटल और ओरियस वेंचर पार्टनर ने इनको करीब 35 करोड़ की फंडिंग दिया। इसके साथ ही चिरायट वेंचर ने इनको करीब एक करोड़ की फंडिंग दिया और साल 2021 तक कंपनी ने करीब 62 मिलियन डॉलर की फंडिंग रेस कर लिया था 285 मिलियन डॉलर के वैल्यूएशन पे। कंपनी बहुत ही फास्ट ग्रो कर रही थी। इसके बाद कंपनी को एक और बड़ी फंडिंग मिलने वाली थी सॉफ्ट बैंक की तरफ से करीब 600 करोड़ रुपए की। लेकिन सॉफ्ट बैंक कभी भी कहीं इन्वेस्ट करती है तो उसके पहले वो कंपनीज को पूरी तरीके से चेक करती है और उसके लिए सॉफ्ट बैंक ने अर्न्स्ट एंड यंग को अपना हायर किया और इनके कंपनी के ऑडिट कराया। जब ऑडिट की रिपोर्ट सामने आई तो बहुत ही शॉकिंग उसके रिस्पॉन्सेज थे। यहां पे कंपनी ने अपने फाइनेंशियल में कई बड़ी गड़बड़ियां किया था। गोमेकैनिक का ऐसा कहना था कि उनके हजार से ज्यादा सर्विस सेंटर्स पूरे इंडिया में अभी हैं, लेकिन इनके फाइनेंशियल में क्या गड़बड़ियां हुई, इनके 60 से ज्यादा ऐसे सर्विस सेंटर्स थे जो कि सिर्फ पेपरों पे थे और उसमें बड़े-बड़े सेल्स फिगर दिखाए हुए थे, जिस वजह से कंपनी अपना रेवेन्यू बढ़ा हुआ दिखाना चाहती थी। और इसके पीछे भी रीजन था कि टाइगर ग्लोबल उनको जल्द ही एक बिलियन डॉलर के वैल्यूएशन पे फंड करने वाले थे, मतलब ये बहुत ही जल्द यूनिकॉर्न कंपनी बनने वाले थे। इस वजह से इन्होंने अपने फाइनेंशियल्स बहुत ही ज्यादा घुमाना शुरू कर दिया था। अर्न्स्ट एंड यंग की रिपोर्ट आती है और मार्केट पे एक बड़ा हड़कंप मच जाता है, क्योंकि बहुत बड़े-बड़े लोगों ने इस कंपनी में इन्वेस्ट किया है। कुणाल बहल ने इसमें इन्वेस्ट किया था जो कि स्नैपडील के को-फाउंडर हुआ करते थे। इसके साथ ही ओरियस वेंचर, चिरैट वेंचर्स जैसे कई बड़ी-बड़ी कंपनियों ने इस कंपनी में इन्वेस्ट किया हुआ था। इसके बाद इन्वेस्टर्स के कान पूरी तरीके से खड़े हो गए और उन्हें लगा कि कंपनी में और बड़ी गड़बड़ियां हैं, जिसके बाद उन्होंने अर्न्स्ट एंड यंग को कहा कि आप इनकी फॉरेंसिक ऑडिट करिए। अब फॉरेंसिक ऑडिट और नॉर्मल ऑडिट में क्या अंतर होता है? नॉर्मल ऑडिट में ऐसा होता है कि आप जो भी अपने फाइनेंशियल रिपोर्ट्स कंपनी को दिखाते हैं वही उन्हीं डेटा को क्रॉस वेरीफाई किया जाता है। लेकिन फॉरेंसिक ऑडिट में होता है कि आपके जितने ट्रांजैक्शंस हैं, जो भी आप पेपर पर लिख रहे हैं, उसका भी जाके क्रॉस वेरिफिकेशन बैंक से किया जाएगा। और ये इस समय अर्न्स्ट एंड यंग इस कंपनी के साथ कर रही है। जैसे ही फॉरेंसिक ऑडिट की बात सामने आई, अमित भसीन इनके को-फाउंडर सामने आते हैं और उन्होंने एक्सेप्ट कर लिया कि हाँ, हमने कंपनी के फाइनेंशियल्स में कुछ बड़ी गड़बड़ियां किया है। यहां पे अगर हम देखें कि इतना जल्दी इस बात को एक्सेप्ट कर लेने का मतलब है कि कंपनी में और कई सारी बड़ी गड़बड़ियां हैं। इसके बाद इन चारों को-फाउंडर्स को छुट्टियों पे घर भेज दिया जाता है। कंपनी के 70% से ज्यादा एम्प्लॉइज को निकाल दिया गया, मतलब कंपनी में 1000 से ज्यादा एम्प्लॉइज थे और 70% वर्कफोर्स को रातों रात निकाल दिया गया अभी हाल ही में। इसके साथ ही जो इनके 30% और एम्प्लॉइज बचे थे उनको अगले 3 महीने तक बोला गया कि आपको बिना सैलरी के काम करना पड़ेगा। अब इस कंपनी के साथ दो ही सिचुएशन पॉसिबल है। सबसे पहला चीज, इन को फाउंडर्स को तो पहले पूरी तरीके से हटा दिया जाएगा और सिकोया कैपिटल जिसका करीब 27% स्टेक सबसे ज्यादा है इस कंपनी में, अब उनको डिसाइड करना है कि इन को फाउंडर्स को हटाने के बाद अगर कंपनी में उनको दम दिखाई देता है इनकी रियल फाइनेंशियल रिपोर्ट आने के बाद, तो वो इस कंपनी को रन करेंगे कुछ नए को फाउंडर्स के साथ। अगर कंपनी में दम नहीं दिखाई दिया तो गोमेकैनिक को बंद कर दिया जाएगा। यही होने वाला है इस कंपनी में। तो दोस्तों, कंपनी ने इतना बड़ा Fraud क्यों किया? जब ये बहुत तेजी से भारत में ग्रो कर रहे थे तो Fraud करने का रीजन क्या बनता है? तो इसको थोड़ा और डिटेल में समझने के बाद कुछ चीजें क्लियर होती हैं कि जब कोविड का सिचुएशन आया था तो कंपनी अपने स्पेयर पार्ट्स जब खरीद रही थी उस समय कंपनी के पास बहुत बड़ी एक इन्वेंटरी पाइलअप हो चुकी थी।
अब यहाँ पे भारत में गाड़ियाँ चल नहीं रही थी और कंपनी का पूरा बिजनेस ही जब गाड़ियाँ चलेंगी तो ही तो सर्विस होंगी, उसी पे डिपेंडेंट था। तो साल भर कंपनी ने बहुत सारे लॉसेस को फेस किया, जिस वजह से कंपनी को दिख रहा था कि अगर टाइगर ग्लोबल को बड़े फिगर्स दिखाई देते हैं तो उनको एक बिलियन डॉलर की फंडिंग मिल जाएगी। लेकिन ये लोग रियल प्रॉब्लम को भूल रहे थे। रियल प्रॉब्लम ये जब सॉल्व कर रहे थे कि भारत में लोगों को अच्छी कार की सर्विस नहीं मिल पाती, ये उस बात में स्टिक नहीं रह पाए, ये फाइनेंशियल पैसों पे ज्यादा जल्दी मूव कर गए, जिस वजह से इनको इतनी बड़ी प्रॉब्लम फेस करनी पड़ी। इनका मार्केट में पूरी तरीके से नाम खराब हो गया। अब आपने कंपनी के फाइनेंशियल में थोड़ी गड़बड़ी तो कर ली, लेकिन अब आप अगर कभी भी कोई नई कंपनी खोलने जाएंगे तो आपका नाम हमेशा मार्केट में खराब ही रहेगा, क्योंकि लोग आपको हमेशा जज करेंगे कि आपने गोमेकैनिक में गड़बड़ियां किया था, तो अगली बार अगर आप किसी नए कंपनी के लिए फंडिंग लेने जाएंगे तो लोग आपको जल्दी फंडिंग नहीं देंगे। ये इतनी बड़ी बड़ी प्रॉब्लम्स अब आने वाले टाइम में इन को-फाउंडर्स को फेस करनी पड़ेगी। तो बिजनेस का हमेशा एक रूल होना चाहिए कि वही बिजनेस प्रॉफिटेबल है जिसमें सबके लिए प्रॉफिट हो। आपके मैकेनिक्स के लिए भी प्रॉफिट होना चाहिए, आपके इन्वेस्टर्स के लिए भी प्रॉफिट होना चाहिए और आपके लिए भी होना चाहिए, और सबसे इंपॉर्टेंट है कस्टमर के लिए भी प्रॉफिट होना चाहिए। तो अगर आपके में पेशेंस है तो एक साल नहीं दो साल में आप वन बिलियन डॉलर की कंपनी बन जाते हैं, क्योंकि गोमेकैनिक के पास काफी बड़ा पोटेंशियल है। इस बिजनेस को इन्होंने बहुत ही बखूबी समझा था और बहुत ही रियल प्रॉब्लम को ये सॉल्व भी करते जा रहे थे। तो आप कमेंट ऑप्शन में लिख के बताइए कि गोमेकैनिक क्या आने वाले टाइम में सस्टेन कर पाएगी, क्या इस कंपनी को बंद कर दिया जाएगा या को फाउंडर्स चेंज करके नए को फाउंडर्स के साथ इस कंपनी को रन किया जाएगा। कमेंट ऑप्शन में लिख के आप इस बात को जरूर बताइएगा। इसके साथ ही आप बडिंग एंटरप्रेन्योर्स और स्टार्टअप्स वाले लोगों को आप इस वीडियो को ज्यादा से ज्यादा शेयर करिए ताकि एक अच्छी कम्युनिटी भारत में बिल्ड हो सके जो कि एथिक्स के साथ बिजनेस करे। वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक करिएगा, चैनल को सब्सक्राइब करिएगा।